दूस्तु नमस्कार आप लोग का मेरे चनल में स्वागत है मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ अगर एक न्यू पासपोर्ट पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं तो बहुत ही असान तरीके से आप बना सकते हैं खुद घर बैठें तो यहाँ पर इस पेज का हम आपको ड पर बनाने तो छोटी से एक आईडी तयार करने होती है यहाँ पर पहले तो आपको पासपोर्ट आपकी है आप अपने कोडिंग सेलेक्ट कर लेंगे फिर इसके बाद आपका जो भी नाम होगा यहाँ पर आप नाम प्रस मिडिल नेम मेंसन करेंगे और उसके बाद यहाँ इसके बाद यहाँ पर डिट आप बर्थ फिल करेंगे और यहाँ पर जो भी आपके पास इमेल आइडी अवलेबल है उसी मेल आइडी को फिल करिएगा अगर उसी इमेल आइडी को अब लोगिन आइडी बनाना चाहते हैं तो इस पर ट्रिक कर दीजिएगा जिससे कि यह ज इसमें डाल सकते हैं तो यहाँ पर उसके बाद आपको पासवर्ट फिल करना है पासवर्ट की जो पॉलसी है आप यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे आपको पासवर्ट की पॉलसी बताया जाती है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पासवर्ट की पॉलसी पासवर्ट बताया गया है कि zero से password यहां बताया जाता है कि पास़वर्ट कम से कम 8 से 14 गैरेकटर की बीच होना चाहिए यहां पर पहला बताया गया जीरो से 9 तक कई अंग ओना चाहिए एक कम से कम और यहां पर कम एक lower case होना चाहिए कम से कम एक upper case होना चाहिए साथ में special character होना चाहिए तो दूस्तों जैसे कि अगर आपका नाम राम है तो capital R रख करके सारे element को छोटा रखे add the rate लिक करके अपने year को mention कर सकते हैं जैसे 2004-2005 है आप अपने coding palsy को रख सकते हैं उसकी बाद आपको दुबारा सी confirm password पे क्लिक करना है और यहां पर hint question में आपको question चूच कर लेना फिर उसके बाद आपको question क answer देना है जो भी answer देना चाहिए यह दोस्तों इसलिए कर किया जाता है क्योंकि कभी कभी होता है आप अगर password भूल चुके हैं तो ऐसी इस्तिति में password भूलने की इस्तिति में आपको करना क्या होता है कि यहां पर चूपी hint question देया है तो उसे आप hint question के answer दे करके आप अपना password reset करते हैं उसके बाद आपको यहां पर चोभी पर चूपी captures फिल कर यहां पर फिल करके registered पर क्लिक करेंगे जैसे ही registered पर क्लिक करेंगे यहां पर कभी कभी होता है कि कुछ time भी लग जाता है आपकी mail id पर message आने में mail id पर एक link और message के थो जाएगा और उसके लिखा रहता है कि इस link को click करके open करेंगे जैसे open करेंगे और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है home पर अगेंड चले आना है मेरा login id पहले से त्यार है तो इसलिए मैं अगें इस्क्रोल डाउन करके लोग इन यूजर लोग इन पर क्लिक करेंगे उसके बाद जो भी आपका यहां पर login id आपने बना रखा उसको फिल करिए और यहां continue पर क्लिक करेंगे यहां पर देख सकते हैं जो भी आपका email id आपने डाला खता या login id डाला खता उसको डाल करके password डाल करके हम यहां पर login हो चुके हैं यहां पर आने के बाद आपको मिल जाता है apply for फ्रेस passport या reissue passport इस पर आपको क्लिक करना है जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको इस तरीकी का dashboard open हो जाएगा तो य प्रेस passport है या reissue passport है आप अपने according select कर लेंगे अगर मेरा new passport है तो new passport पर क्लिक करेंगे क्योंकि दोस्तों reissue का मतलब दोस्तों अभी आपका पहले से बना हुआ है किसी वज़ा से आपका फट गया है या आपका expiry हो चुका है तो इस इस दिने में यहां पर आप यह वाला select करेंगे तो नया है तो आपने फ्रेस passport पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर अप्लिकेंट टाइप application पूछा गया है नार्मल पासपोर्ट चाहिए है ततकाल नार्मल पासपोर्ट में दोस्तों टोटल पंदरा सु रुपे फीस करेंगे और ततकाल पासपोर्ट का जो होता है वह 35 रुपे टोटल आपके खर्च हो जाते हैं तो यहां पर नार्मल पासपोर्ट पर क्लिक करेंगे बुकलेट टाइप में आपको यहां पे 36 पेज का आप जो आपको पासपोर्ट की बुक आती है कितने पीज़ेस की चाहिए आप अपने कोडिंग सेलेक कर सकती है यहां पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको इस तरीकी का डेश्बूट ओपें हो जाएगा यहां पर अप्लिकेंड डीटेल आपसे पुछी जाएगा जो भी आपका नाम है आप अपने कोडिंग रख सकते हैं चलिए मैं यहां पर जो भी नाम है आप इस माल कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर बताया क्या है कि आपको असरिनिम मैं से आप जाने जानते हैं यहां आपको यहां पर मैं कोडिंग देना पड़ाएगा फिर ऐसकि बाद आप से पुचह देर क्या आपका नाम चेन्ज हुआ यहां पर पूछा गया है और यहां पर दूस्त होता है इसको आपको छेड़ खानी नहीं करना है इसको नो पर रहने देना है क्योंकि आपका पूछा गया कि क्या आपका जो है जनम इंडिया से बाहर हुआ है तो क्या है तो पर आपको नो पर ही रहने देना है नहीं मेरा इंडिया में हुआ हुआ है इसलिए उसके बाद यहां पर जनम होगा है जन्म आपका बेढ़ कर सकते हैं यहां है घर्म कर सकते हैं तो पार चookie के कर सकती है यह चीज और जब MAJZ करेंगे तो ऐसेसा में आपकी waffe का विवज entertainment मागआ जाता है और अगर सिंगल करेंगे तो ऐसे सलिक नहीं मांगा जाएगा या अप ठान को दूर्च हो जाता है तो गोवर्मेंट के गोदिंग जहां पर प्राइवेटि रोडे अरब तो पर यहां परो फ्राइवेटी दी तक कि यहां धी 另ग देगी है कि गपनाएवेटि को आपको यहां ठोलेगा अगर नहीं है तो सिंगल पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे फिर इसके बाद यहाँ पे इंडिया बाई में बर्थ ही रहने देजेगा इसमें कोई चैजेज नहीं करेंगे फिर इसके बाद पेंड कार्ड नंबर आपके पास अवलेबल है तो मेंशन कर सकते हैं नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं जो भी इसमें रेड मार्किंग है वो कमपल सरी है फिर इसके बाद ओटर कार्ड आपके पास अवलेबल है तो भी लेके यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं एक चीज़ और दोस्तों बता दे जितने कम डॉकॉमेंट हों होल्ड हो जाएगा तो यहाँ पर आपको अपने कोडिंग बेंट कार्ड नंबर डाला सकते हैं यहाँ पर वोटर कार्ड नंबर लेकिन दोस्तों एक चीज़ बता दे आपको जब भी पासपोर्ट बनाई है तो आधार कार्ड ले लिजे हाई स्कूल के मार्शिट बैंक पा अपने कोडिंग सेलेक करेंगे उसके बाद आप से पूचा जा रहा है इस आधर आफ योर पैरेंट इनकेस माइनर इसपाउस गौर्णमेंट सर्विस का मतलब कि आपके जो भी पैरेंट है या माइनर स्पोम है तो क्या आप गौर्णमेंट सर्विस के हैं परिवार वाले यहां यह अपने कोडिंग सेलेक करेंगे फिर उसके बाद एजुकेसन डितिल करेंगे अगर आप स्टेवन और लेस तेंस चूज करते हैं तो आपका जो पास्पोर्ट बनेगा यहाँ पर आपको इस तरीकी का मैशेज आ रहता है कि जो पास्पोर्ट बनेगा नाने एसी अ अगर आप तेंद चूज करते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपका पासपोर्ट बनेगा, एसी आर बनेगा, तो ऐसी स्थिति में आप अपने कोडिंग करेंगे, तो जो भी education है, आप अपने कोडिंग यहां पर select करेंगे, उसके बाद यहाँ पे कुछ पर उसके बाद आप अपने एकोडिंग यहां पर कर लेंगे तो नोट पर क्लिक करेंगे फिर उसके बाद आधार नंबर आपको अपने एकोडिंग यहां पर करते हैं यहां पर पिछाणी के बाद आपको फैल करना का परिखने की यहां करने Mention करना है तो अगर नहीं है तो आप यहाँ पर blank भी छोड़ सकते हैं सिंगल नेंब में उसके बाद mother's name में आपको यहाँ पर first name, middle name आपको यहाँ पर mention कर लेना है जो भी है आप उसके बाद यहाँ पर आपको surname mention करना है आपको जो भी आपके अधरकार में दी गई है या document में है उसके बाद आपको यहाँ पर legal guardian name आपको applicable है आपको यह optional है छोड़ना चाहिए छोड़ सकते है लिखना चाहिए लिख सकते है फादर कराम again यह तो आप next पर click कर दिए यहाँ पर उसकी next पर click करने के बाद आपको यहाँ पर resident address से पूछा जाएगा तो पूछा गया है क्या आप इंडिया के बाहर के है यहाँ पर नोपने देंगे नहीं मैं इंडिया से हूँ फिर इसके बाद यहाँ पर आपको house number या and street name mention करने के लिखा जागा तो अगर आपको house number और यहाँ पर street name नहीं है आपका जो village है आपकी village लिखेजिए चलिए village मैंने यहाँ लिख दिया फिर इसके बाद यहाँ पर जो भी post है post को आपको यहाँ पर mention कर लेना है चलिए मैं post भी mention कर लेगा हूँ फिर इसके बाद यहाँ पर village town city आपको यहाँ पर किसी एक को fill करना है फिर इसके बाद प्रज़ोर को मेंसिन कर लेना जो भी एरिया का Cod होगा तो आप अपने Coding जो भी He finance PIN code बें लाद we बलावा भी है इसी नंबर को एक जाता है को इमेल आइड़ गाम काने फोचने की तो चलिए हम यहाँ पर email id को mention कर लेते हैं, जो भी आपकी email id है, आप अपने e-coding mention कर सकते हैं, फिर उसके बाद आपको करना क्या पड़ेगा, चलिए मैं यहाँ पर email id को mention कर लेता हूं, और उसके बाद यहाँ पर पुछा गया है, कि क्या आपका permanent address available है, यहाँ पर click करेंगे तो automatically आपको again आपको, अगर same है, तो यहाँ पर click करेंगे, अगर same नहीं है, तो उन्हों पर click करके आपको detail करने पड़ेगे, चलिए मेरा same है, तो same पर click करके आपको next पर click करेंगे, जैसे next पर click करेंगे, आपको यहाँ बताया जाता है, I agree to receive SMS update passport से वा, इस वो okay पर click करेंग father's name में यहाँ पर mention कर लिजिएगा, आप recording, फिसके बाद आप जो भी address होगा, आप recording यहाँ भी mention कर लेती है, चलिए मैं यहाँ पर mention कर लेता हूँ, address अपने गाओं का, यहाँ पर जो भी है, फिसके बाद यहाँ पर mobile number again मागा जाता है, जो भी आपका mobile number आप again दुबारा से फिल कर लेजेगा, उसके बाद आप next पर click करेंगे, जैसे next पर click करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर, चलिए यहाँ पर थोड़ा सा number एक कलत्व चुका है, और next पर click करते हैं, और जो भी आपका without trademark है, मैं उसको छोड़ते जा रहा हूँ, वो compulsory दोस्तों है ही नहीं, optional है, आप mention करें कोई दिक करनी है, नहीं मैंसर करें तो भी कोई दिक करनी है, तो आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है, कि detail प्रिबियस करेंट टिप्लोम्ट प्रिजल पस्पोर्ट, डीजल एवलेबल है, पस्पोर्ट आपका पहले से बना हुआ है, डीजल पहले से एवल यसके बाद यहां पर आपको अदस्त टेटील मनगहेएकर यहां पर क्रिमर Yeah कोई क्योडिंग यहां पर मांगा जाएगा कि कोई भी है से दोस्तों क्रिमिनल रिकार्ड के कोडिंग आते हैं और आपका कोई भी क्रिमिनल रिकार्ड नहीं है तो आप सब पर क्लिक करेंगे जैसे नेश्ट पर क्लिक करेंगे आपका पासपूर्ट यहां पर सो हो जाएगा आप अपने कोडिंग यहां पर सब सारी डिटेल्स को मि करेंगे अगर मार्चि अपलेगि करना चाहते हैं ट्रांसफर स्कूल लिविंग मैट्र इस्टिफिकर पर क्लिक करेंगे इसकी बाद आप से पूछा जा रहा है कि प्रूफ आप में आपके डाकुमेंट्ब्स देना चाहते हैं यहां पर आपको अपने अधार काट को स्लिक कर in चीड़ेंगे इसके बाद जहां से आप फार्म करना है वहां का अश्थान लिख देंगे और आगे प्लिक करें कि सम्मेट पे क्लिक करेंगे जैसे जिसे नेश्ट पे क्लिक करेंगे और आगे आपको नेश्ट का आप जएगा और उसके बाद यहां पे आपको ने कोडिंग जो भी जहां पर भी पासपर ओप स्थी चाहते हैं यहां पर हमें मैंजमार करेंगे फिर उसके बाद यहां पे जोबिчи गरें पर क्याक्पर्श को तरख़अड करा चली तरीकर侈यगे अब यहाँ पर आपको date select करना है, date यहाँ पर select करने के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं, पंदरा सुर्पे का payment करता है, और यहाँ पर आपको date select करना है, जो भी date आपकी खाली होगी, उस date में आपको select करके, pay and book पर click करेंगे, और okay identification पर click करेंगे, जैसे click करेंगे, आप आपका जहां पर नजधी की पासपोर्ट ऑपीस है उसके मुझे भी सेलेक की हैं उसके इकोडिंग वहाँ पर जाना होगा सारी डॉकुमेंट क्लिक लिए लेकिन इससे पहले आपको पैमेंट कर लेना है पैमेंट आपका देख सकते हैं नेट बैंकिंग क्रेडिक क्रेडिक कर अब आपको अपना पैमेंट करना चाहते हैं इस पर आपको क्लिक करना है और आपका by chance किसी कारावड़ प्रस जाता है तो आपको भडाने की जोबत नहीं है payment and appointment पे आएंगे और यहां पे tracking payment status पे click करेंगे और यहां पे click here to verify payment पे आपको click करना है जैसे click करेंगे आपका payment verify हो जाएगा और आसानी से आप जो है अपना payment जो है finally कर सकते हैं तो चलिए हम यहां पे click verify पे click करते हैं यहां पे मेरा payment to verify नहीं हो रहा है क्योंकि अभी यह कराया है और यहां पे आपको 2-4 गंटे या रात में आपको try कर लेना जिसे कि आपको passport का यह receipt है डाउलोड हो जाए और आसानी से आप passport widget करके अपना एक new passport apply कर सकते हैं तो आपको यहां पे receipt download यहें से करना है जैसे कि view saved submit application form पे click करना है और यहां पे जो भी आपका form नंबर होगा यहां नंबर उसपे select कर लेना है और जैसे इस click करेंगे आपको यहां पर देख सकते हैं आपको payment and appointment को option है उस पर आपको click करना है यहां पर आपको payment का options होगा और अगर आपके coding जो भी अगर appointment नहीं select हुआ तो यहां पर आप पे and schedule का appointment का option है तो अगें आप दोबारा से appointment ले सकते हैं तो अगर आपका payment जो final receipt download करना है तो view print submit application form पे click करेंगे जिससे कि आपका जो भी print application है या तो यहां पे देख सकते है print application receipt इस पे भी click करके आप अपने code integrating यहां पे receive रख सकते है तो इस तरीके से इस receipt को यहां पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर receipt अगिन यहां सो हो रख चली मैं यहां पर print application form पे receiptrice कलिक करता हूं जैसे क्लिक करेंगे अगेना इस तरीके पे पेस्षी दो अपहें हो जाएका DANA है और अपने डॉकुमेंट को लेके जाना है वो भी ओरिजिनल जिसे कि आप पास्पोर्ट अपना बनवा सके तो इस तरीके से आप एक न्यू पास्पोर्ट अप्लाई कर सकते हैं ओके दोस्तों थैंक्यू बाएं